गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो अभी अभी एक ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि Gndu Odd Semester Exams का रिजल्ट आ गया है। Gndu University की छः क्लासेस का रिजल्ट अभी अभी पब्लिश किया है GNDU ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो चलो जल्दी से आपको चेक करके बताते हैं कि किन क्लासेस का रिजल्ट पब्लिश हो चुका है। तो सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र में जाना है, गूगल में जाके सर्च करना है Gndu Result. उसके बाद जो फर्स्ट वाली साइट आपकी स्क्रीन पे ओपन हो जाएगी, online dot G N D U dot A C dot in, जहाँ रिजल्ट लिखा है वहाँ पे आपने क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने ऐसा पेज खुल जाएगा, तो आपने नीचे जाना, थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, रिजल्ट वाली सेक्शन में जाके सेमेस्टर सिस्टम न्यू जहाँ लिखा है वहाँ पे आपने क्लिक कर देना है। उसके बाद फाइनल रिजल्ट वाला पेज आपकी स्क्रीन पे ओपन हो जाएगा। तो चलो जल्दी से आपको बताते हैं कि किन छः क्लासेस का रिजल्ट अभी अभी GNDU ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर पब्लिश किया है। तो सबसे पहले आपने ईयर पे क्लिक करना है, उसके बाद 2022 को आपने सिलेक्ट कर लेना है, उसके बाद मंथ पे आपने क्लिक करना है, दिसंबर को आपने सिलेक्ट कर लेना है, उसके बाद कोर्स टाइप पे आपने क्लिक करना है, CBES new को आपने सिलेक्ट कर लेना है, उसके बाद सिलेक्ट क्लास पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सभी क्लासेस शो होने लग पड़ेंगी जिस जिस क्लास का और सेमेस्टर का रिज़ल्ट पब्लिश हो चुका है। तो अभी अभी जिन क्लासेस के रिज़ल्ट आए हैं वो हैं, सबसे पहली क्लास है MSc exercise and sports physiology, तो सिंपली आपने इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद सिलेक्ट सेमेस्टर पे आपने क्लिक करना है और ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर दोनों का रिजल्ट आ चुका है। तो आप जिस भी सेमेस्टर के हों सिंपली उस पर क्लिक कर दें, उसके बाद रोल नंबर भर के सबमिट कर दें, आपका रिजल्ट आपकी स्क्रीन पे होगा। तो चलो जल्दी से अगली क्लासेस बताते हैं जिनका रिजल्ट अभी अभी पब्लिश हुआ है। तो नेक्स्ट क्लास है MSc Human Genetics, तो सिंपली आपने इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद सिलेक्ट सेमेस्टर पे आपने क्लिक करना है और ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर वालों का रिजल्ट आ चुका है। तो आप जिस भी सेमेस्टर के हों सिंपली उस पर क्लिक कर दें, उसके बाद रोल नंबर भर के सबमिट कर दें, आपका रिजल्ट आपकी स्क्रीन पे होगा। तो चलो जल्दी से अगली क्लास बताते हैं जिसका रिजल्ट आया है। तो अगली क्लास जिसका रिजल्ट आया वो है MSc Human Genetics USHS, तो सिंपली आपने इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने सिलेक्ट सेमेस्टर पर क्लिक करना है और ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर दोनों का रिजल्ट आ गया है। तो आप जिस भी सेमेस्टर के हों सिंपली उस पर क्लिक कर दें, उसके बाद रोल नंबर भर के सबमिट कर दें, आपका रिजल्ट आपकी स्क्रीन पे होगा। तो ये वो क्लासेस और सेमेस्टर्स थे जिनका रिजल्ट अभी अभी पब्लिश हुआ है GNDU के ऑफिशियल वेबसाइट पर, GNDU Odd Semester Exams का। तो ऑल the best सभी स्टूडेंट्स को, उम्मीद है कि आप सभी पास होंगे और आप सबके बहुत ही अच्छे मार्क्स आए होंगे। अगर बात करें हम CBES new वाली साइड, तो अभी तक 85 प्लस क्लासेस के रिज़ल्ट आ चुके हैं और ओवरऑल 165 क्लासेस हैं, 160 प्लस क्लासेस हैं इस साइड।
85 प्लस क्लासेस का रिज़ल्ट आ गया है। तो सिंपली आप जिस भी क्लास के हों उस पर क्लिक करके सेमेस्टर पर क्लिक करके रोल नंबर भर के सबमिट कर दें। और इसी तरह C B E S new वालों के रिज़ल्ट आते रहेंगे और पाँच सात दिनों बाद पास कोर्स वालों के रिज़ल्ट भी लगातार आने शुरू हो जाएंगे। अगर बात करें C B E S new वाली साइड, तो अभी कुछ दिनों में सभी रिज़ल्ट इनके पब्लिश हो जाएंगे GNDU की ऑफिशियल वेबसाइट पर। और जैसे ही किसी और क्लास का रिज़ल्ट आता है तो सबसे पहले हम वीडियो लेके आपके लिए आ जाएंगे। अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हो। तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो सभी फ्रेंड्स के साथ। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि हम जैसे कोई न्यू वीडियो आपके लिए लेके आएँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.